इस बार भारतीय क्रिकेट टीम के पास एक ऐसा जाल है जिसे भेद पाना हर टीम के लिए मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम भी इस जाल को काट नहीं पाई और अब आलम यह है कि भारत की टीम जो है वो टैली पे यानी कि अंक तालिका में सबसे ऊपर है। और इसी आज मुद्दे पर बात करेंगे। मेरे साथ हमारे editor in chief Rajiv Mishra हैं। राजीव, सबसे बड़ा सवाल मेरा ये है कि भारतीय टीम के पास क्या इस वक्त सबसे बड़ा बॉलिंग अटैक है?
देखिए, इसमें कोई शक नहीं है। जब आप आपके पास ऐसे गेंदबाज हो जो नई गेंद के साथ भी विकेट ले, पुरानी गेंद के साथ गेंद को रिवर्स स्विंग भी करना जानते हो, और उससे भी इंपॉर्टेंट फैक्टर ये कि आपके पास वो स्पिनर्स हैं जो कंडीशन का फ़ायदा उठा लें, यानी आपके पास स्विंग के सरताज भी हैं और स्पिन को अच्छी तरह से निभाने वाले किरदार भी हैं।
हाँ। हम्म।
तो जब आपके पास ऐसा बॉलिंग अटैक होता है तो फिर आप ऑस्ट्रेलिया हो, पाकिस्तान हो, आपकी धारदार गेंदबाजी के सामने कोई चलता नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
और इसीलिए नतीजा ये है कि आप देखिए ना, ऑस्ट्रेलिया 200 बना पाया, पाकिस्तान का क्या हश्र हमने किया अहमदाबाद में, ये भी हम सब ने देखा। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि जब आप आपका जो कहते हैं ना तीनों जो बॉलिंग डिपार्टमेंट है, तीनों जो बॉक्सेस आपने टिक किए हुए हैं, यानी कि नई गेंद के साथ भी, पुरानी गेंद के साथ भी और स्पिनर आपके अच्छे कर रहे हो, तो मौका आप देते नहीं किसी टीम को।
हम्म। हम्म।
आप रन बनाएंगे कैसे जब नई गेंद के साथ भी आप लीथल हैं, आपके पास Jasprit Bumrah, सिराज हैं, थोड़ा बॉल पुराना होता है तो आप शार्दुल के लिए आते हैं, और शार्दुल अगर नहीं खेल रहे हैं तो फिर अश्विन, रविंद्र जडेजा और Kuldeep Yadav आपके पास स्पिनर।
हम्म। हम्म।
तो तीनों डिपार्टमेंट आपने क्लिक कर रखे हैं, यानी टिक कर रखे हैं फिर, और ऐसे में ऑप्शन बचता नहीं है। और इसीलिए मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि वर्ल्ड इस World Cup में अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं, इनिशियली अगर आप देखें तो सबसे खतरनाक बॉलिंग अटैक के तौर पे मैं देख रहा हूँ। और इससे पहले मैं थोड़ा सा शंका में था, यानी मैं बहुत ज़्यादा सस्पेक्ट था कि इंडियन बॉलिंग करेंगे क्या, लेकिन अभी जिस तरह के मैचेस हुए हैं और दो बड़ी टीमों को जिस तरह हमने हराया, उसको देखकर तो यही लग रहा है कि इसमें कोई शक नहीं रहेगा कि इस टूर्नामेंट में भारतीय गेंदबाज ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम रोहित शर्मा की बात बहुत कर रहे हैं, विराट की भी इनिंग्स ही हुई, बट एक्चुअली मैच जो बनाने का काम है वो गेंदबाज कर रहे हैं।
ज्यादा अच्छा कर रहे हैं। हाँ। अच्छा, आपने हम भारतीय बॉलर्स की बात कर रहे हैं, अगर मैं पूरे विश्व कप की सारी टीम्स की बात करूं तो क्या उसमें भी हमारे पास वर्ल्ड क्लास बॉलर्स हैं जो सबसे ऊपर माने जा सकते हैं कि जितनी भी टीम्स हैं उनमें से सबसे लाजवाब है?
हम्म जी देखिए, इसमें कोई देखिए Jasprit Bumrah दुनिया के नंबर एक बैट गेंदबाज हैं भी आज के डेट में ओडीआई के लिए इस वाइट बॉल के साथ, और जिस तरह की वापसी की है उन्होंने, जिस रफ्तार के साथ गेंदबाजी कर रहे हैं, और इनिशियली जो वाइट बॉल क्रिकेट होती है इसमें जो पहले छः ओवर होते हैं तमन्ना, या पहले दस ओवर होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने ब्रेक थ्रू भी दिला दिया। Jasprit Bumrah के दो अगर आप स्पेल देखें अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, चार ओवर में उन्होंने बारह रन दिए थे, अगेंस्ट पाकिस्तान वो चार ओवर में नौ रन देते हैं, अफगानिस्तान के खिलाफ भी उनका कुछ ऐसे ही हाल था।
हम्म।
तो बुमराह के खिलाफ रन नहीं बन रहे हैं और उसका जो प्रेशर बुमराह क्रिएट कर रहे हैं उसका फ़ायदा मिल रहा है हमारे स्पिनर्स को।
हम्म।
यानी कुलदीप ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की है through out tournament, trump card के तौर पर रोहित शर्मा उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर दो और गेंदबाजों की बात करें यहाँ पर, अश्विन और रविंद्र जडेजा।
हम्म।
रविंद्र जडेजा ने जिस तरह से इस टूर्नामेंट में अपना फॉर्म हासिल किया है वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर था। लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं और बहुत तेज़ डालते हैं, बहुत ज़्यादा मौका आपको देते नहीं है, तो इसमें कोई शक नहीं। और आपने बिल्कुल सही सवाल किया है कि इस इस World Cup में अभी तक जितनी भी टीमें खेली हैं और ऑल ऑल डिपार्टमेंट देखें या पांच जो अवेलेबल ऑप्शन होते हैं आपके पास पर्टिकुलर मैच में, भारतीय टीम ने जो तीनों मैच खेले हैं, मुझे लग रहा है न्यूजीलैंड से पहले मैं सोच रहा था कि न्यूजीलैंड ज़्यादा बेहतर कर रही है, लेकिन पाकिस्तान मैच के बाद मैं, मैं कहने पे मजबूर हो गया हूँ कि इंडियन बॉलिंग अटैक इस समय वर्ल्ड का बेस्ट बॉलिंग अटैक है।
हम्म। बेस्ट बॉलिंग। अच्छा, जैसे हमने देखी कि भारत के अलग अलग जगहों पर मैच हो रहे हैं, आप खुद कवर करने जा रहे हैं, आगे भी कवर करेंगे।
हम्म।
मेरा सवाल आपसे ये है कि कई पिचेस होती हैं बॉलिंग फ्रेंडली, कई होती हैं बैटिंग फ्रेंडली, तो ऐसे में अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच होती है उसमें भी हमारे बॉलर्स कमाल कर रहे हैं, और बॉलिंग फ्रेंडली में क्या हमें ये एक प्लस पॉइंट मिल जाएगा हमारे लिए सोने पे सुहागा?
हम्म। हम्म। जी। देखिए, अभी तक कोई बॉलिंग फ्रेंडली मिली नहीं है और ये अच्छी, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है कि बैटिंग फ्रेंडली विकेट्स पे हमारे गेंदबाज विकेट ले रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
यानी कि जब हमने चेन्नई मैच जीता, ऐसा नहीं था कि बहुत टर्निंग ट्रैक था या बहुत ज़्यादा सीम हो रही थी बॉल। एक्चुअली वहाँ पे Jasprit Bumrah ने सही लाइन लेंथ पे गेंदबाजी की और देखिए हमारे गेंदबाजों को पता है हमारी पिच में कहाँ गेंदबाजी करनी है।
हम्म।
अच्छी बात क्या नज़र आ रही है, हमारे गेंदबाजों के साथ कप्तान का सपोर्ट है और कप्तान जिस तरह की फील्ड दे रहा है आपको या आप फील्ड जिस तरह से कप्तान की मांग रहे हैं अकॉर्डिंगली आप वैसी गेंदबाजी कर रहे हैं।
हम्म।
यानी ऑफ स्टंप अगर आपको डालना है तो ऑफ स्टंप पे आप फील्ड लगा के कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि ऑफ स्टंप पे फील्डिंग लगा दी बॉलिंग लेग स्टंप पे कर रहे हैं।
हम्म। हाँ।
तो वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है और इसी वजह से बॉलिंग लीथल नजर आ रही है। कप्तान का अच्छा सपोर्ट, अटैकिंग बॉलिंग, अटैकिंग का मतलब है कि आप विकेट लेने जा रहे हैं, आप रन बचाने नहीं जा रहे हैं।
विकेट लेने जा रहे हैं।
तो जब आप विकेट लेने जाते हैं तो फिर यही होता है, ऑस्ट्रेलिया 200 के नीचे आउट, एक सौ निन्यानवे पे ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान की बात करें एक सौ छियासी पे ऑल आउट।
हम्म।
तो जब बड़ी टीमों को आप हरा देते हैं, अफगानिस्तान ने जरूर बना दी दो सौ बहत्तर रन, लेकिन ये भी देखना पड़ेगा कि कोटला का मैदान था, बहुत छोटा मैदान है, फ्लैट ट्रैक है और यहाँ पे कोई भी टीम आपको ढाई सौ बना सकती है। लेकिन एक्चुअली मुझे बस, अगर आप देखें तो अगर आप मेरे से रैंकिंग करवाएं बॉलिंग डिपार्टमेंट में, इंडिया को मैं नंबर एक पे रखूंगा, न्यूजीलैंड को नंबर दो पे इसलिए रखूंगा नहीं कि वो पॉइंट शैली में नंबर दो पे है, दरअसल उनके पास क्वालिटी स्पिनर्स हैं।
हम्म। हम्म।
मिस सैटनर ने जिस तरह की गेंदबाजी की है, मुझे लग रहा है इस, इस टूर्नामेंट के नंबर वन स्पिनर के तौर पे मैं उनको देख रहा हूँ, मिस सैटनर को न्यूजीलैंड के, जिन्होंने बॉल को न सिर्फ स्पिन कराया, यानी कि आपको हवा में तो स्पिन कराते ही हैं, बॉल पे पड़ के जो टर्न हो रहा है और जिस तरह से वो लेट डिलीवर कर रहे हैं, वो उस वजह से मैं उनको नंबर वन रेट कर रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
उनके साथ फिर रचिन रविंद्रा हैं जो बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, तो नंबर टू पे मैं इसीलिए न्यूजीलैंड को रख रहा हूँ।
हम्म।
नंबर तीन पे आप थोड़ा हंसेंगे, मैं अफगानिस्तान की बॉलिंग अटैक को रख रहा हूँ।
सबसे सबसे नीचे है।
नहीं, नंबर छः पे है वो पॉइंट शैली पे, और इसीलिए मैं उनको रख रहा हूँ।
<laughs> नंबर छह पे। हाँ।
उनके पास क्वालिटी स्पिनर्स हैं, मुजीब है उनके पास, राशिद खान है, मोहम्मद नबी है, नूर एक और उनके पास मिस्ट्री स्पिनर है जो कुलदीप की तरह बॉल डालते हैं, उनको खिलाया नहीं गया।
हम्म।
तो ये मेरा अभी तक का वो है। ऑस्ट्रेलिया क्यों मैच हार रहा है, स्पिनर नहीं है, आप देख लीजिए।
हम्म।
पाकिस्तान क्यों मैचेस हार गया, इंडिया के खिलाफ हारा, हालांकि उन्होंने दो मैचेस जीते हैं, क्वालिटी स्पिनर नहीं। और आगे चल के जो बॉलिंग का किरदार है इस टूर्नामेंट में वो और बड़ा होता नजर आएगा, आएगा।
हम्म।
और जिस टीम का किरदार, यानी जैसे हिंदुस्तान के बॉलर्स हैं अपना किरदार निभा रहे हैं, वैसे ही अगर बाकी टीमों ने किरदार निभाया तो वो टॉप फोर में पहुंचेंगे।
हम्म।
लेकिन अभी भी मेरा पूरा यकीन है कि हिंदुस्तान के बॉलर्स अभी इस टूर्नामेंट में नंबर वन बनकर ही निकले हैं।
नंबर वन। और मुझे लगता है ये अच्छी बात भी है, क्योंकि जब भी हम क्रिकेट की बात करते हैं, जो एस्पायरिंग क्रिकेटर्स होते हैं या फिर जो बच्चे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ढेर सारे बच्चे हैं जो क्रिकेट सीख रहे हैं, तो मुझे लगता है कि एक बैटिंग करना उनके लिए एक बड़ा वो रहता है कि मेरी बैटिंग आए या फिर मैं बैट्समैन बनूं।
हम्म। जी। <laughs>
बॉलर्स बनना और बॉलर्स इस तरह से सामने आना इंडिया के लिए मुझे लगता है एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है।
बिल्कुल, और देखिए एक समय था जब पेस बॉलिंग फैक्ट्री पाकिस्तान में हुआ करती थी, अब वो शिफ्ट हो गई, हिंदुस्तान आ गई।
हाँ।
अब देखिए Jasprit Bumrah, सिराज, शमी को अभी खेलने का मौका नहीं मिल रहा है।
हाँ हाँ। हाँ।
स्पिनर्स, क्वालिटी स्पिनर्स हमारे पास, रविंद्र जडेजा, कुलदीप खेल रहे हैं, अश्विन को अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आप टीम में खिला रहे हैं। तो अश्विन जैसे गेंदबाज को अगर जगह नहीं मिल रही है, शमी जैसा हमारा वर्ल्ड क्लास गेंदबाज बाहर बैठा है, मतलब प्लेइंग इलेवन जगह नहीं मिली, तो अपने आप दर्शा रहा है कि हमारी बॉलिंग की जो स्ट्रेंथ है इस World Cup में कैसी रही है।
हाँ। बॉलिंग। तो यानी कि इस बार खेल जमेगा और खेल जमाने वाले होंगे हमारे बॉलर्स, माना जाए, है ना?
बिल्कुल, इसमें इसमें कोई शक नहीं।
<laughs> तो चलिए, खेल आप भी देखते रहिए, World Cup एंजॉय करते रहिए और क्रिकेट ज्ञान के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि ऐसी तमाम अपडेट्स और ऐसे तमाम फैक्ट्स लेकर हम आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। Bye bye.